नमस्कार, आप देख रहे हैं The Bihar Top, मैं हूं आदेशपुरी। Bihar में पुलिस की भर्ती पता नहीं कब आएगी। आपको बता दें कि दिसंबर में ही कैबिनेट के द्वारा अप्रूवल दिया गया लगभग सत्तर हजार पुलिसकर्मियों की बहाली को लेकर। 27 अप्रैल 2023 को बिहार पुलिस के एडीजी हेडक्वार्टर के द्वारा पीसी में कहा गया कि हमने 26 अप्रैल को इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे सिपाहियों की भर्ती का अधियाचना केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती को सौंप दिया है, बहुत जल्द विज्ञापन निकाला जाएगा। लेकिन आप देख लें कि सिपाही के लिए इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पदों पर बहाली होनी है। अधियाचना 26 अप्रैल 2023 को CSBC को भेज दिया गया और सवा महीना हो गया, पूरा मई बीत गया, जून आ गया और अभी तक कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है। आपको बताएं कि Bihar में सरकार का दावा है और हर एक मन से वो दावा को अपने दोहराते हैं कि हम बिहारी युवाओं को 10 लाख सरकारी नौकरी और 10 लाख रोजगार देंगे। और इस क्षेत्र में सबसे बड़ा जो भर्ती है वो पुलिस और अध्यापक क्षेत्र में ही है। टीचर बहाली के लिए देख लिया आप, परसों ही नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया एक लाख सत्तर हज़ार शिक्षकों की बहाली के लिए। लेकिन पुलिस में आखिर देरी क्यों हो रही है? क्या मामला फंसा हुआ है कि अधियाचना जाने के बाद भी जो सिपाही भर्ती आयोग है उसके द्वारा अभी तक नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है। फिर से daroga बहाली, 1288 पदों पर daroga की बहाली की बातें एडीजी हेडक्वार्टर के द्वारा 27 अप्रैल के अपने पीसी में कहा गया। कहा गया कि रोस्टर संबंधित कार्य चल रहा है और मई में अधियाचना जो है वो पुलिस सेवा, जो बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग यानी कि BPSSC है, उनको भेज दिया जाएगा। लेकिन देखिए कि पूरे मई में कई प्रेस कॉन्फ्रेंस हुए पुलिस हेडक्वार्टर के, लेकिन इससे संबंधित कोई भी खबर निकल के नहीं आई, कोई भी जानकारी नहीं दी गई कि daroga बहाली को लेकर कार्य कहां तक पहुंचा, क्या अधियाचना BPSSC को भेजी, भेजा गया या भी नहीं। आपको बताएं कि daroga बहाली को लेकर आ, सरकार के द्वारा ये दावा किया गया और ये कैबिनेट में मंजूरी भी दी गई कि Bihar में अभी इक्कीस हज़ार daroga की भर्ती होगी, जिनमें इक्कीस हज़ार में पचास परसेंट जो है प्रमोशन के, के द्वारा होगा, जो सिपाही से भर्ती हुए हैं और प्रमोट करके एएसआई फिर daroga बनेंगे वो, और पचास परसेंट जो है वो सीधी नियुक्ति होगी, यानी कि फ्रेश कैंडिडेट जो हैं वो परीक्षा में भाग लेंगे और सीधे daroga बनेंगे। और दस हज़ार, लगभग दस से ग्यारह हज़ार इस तरह देखा जाए तो सीट होता है daroga के लिए।
BPSC Shikshak Class 1 To 5 Samanya Adhyann की बुक आ चुकी है। बिल्कुल नए पैटर्न पे 120 क्वेश्चंस के आधारित ये दे रखा है। 30 मई 2023 को जो बीपीएससी के द्वारा बताया गया था, ये उसके अकॉर्डिंग बुक बनी बनाई गई है। सारे के सारे टॉपिक्स के अंदर दिए गए हैं और आप इस ये बुक बिल्कुल पैटर्न पे आधारित है, सिलेबस पे आधारित है। आप इसको बिल्कुल बाय करें और अभी के अभी लें।
लेकिन बात कितना पर चल रहा है, मात्र बारह सौ अट्ठासी।
आपको बता दें कि लगभग पिछले 20-25 सालों में सबसे कम ये daroga की बहाली होने वाली है, क्योंकि अगर हम देखें तो लगभग 2100 के आसपास 2009 में बहाली हुआ, 2014 में 1717 के आसपास निकला था, फिर उसके बाद 2446 हुआ, 2213 हुआ और अब 1288 की बातें चल रही है। ऐसे में कितने छात्रों ने, हजारों छात्रों ने ये मांग की कि इतने दिनों बाद बहाली आ रही है सर, इतना पद भी खाली है, आ, पुलिस पब्लिक अनुपात भी मेंटेन करना है। लगातार कई मंचों से मुख्यमंत्री भी ये कहते रहे हैं कि बहाली आप जल्द से जल्द करवाएं, ज़्यादा से ज़्यादा जितना सीट वैकेंट है सब पर करवाया जाए। और इसमें 1288 daroga की बहाली है क्यों, जब सीट खाली है, ज़रूरत है, मुख्यमंत्री लगातार कह रहे हैं, तो फिर इसे ढाई तीन हज़ार किया जाए। इसमें बात आया कि चरणबद्ध तरीके से होगा, तो क्या ग्यारह हज़ार daroga की बहाली 1288 चरण में किया जाएगा तो सात आठ चरण लग जाएगा, इसमें तो कई साल लग जाएंगे। अगर इसे जल्दी करना है तो दो से तीन चरण में या चार चरण में पूरा किया जाए, ढाई तीन हज़ार के आसपास बहाली दी जाए, तभी ये चार चरणों में पूरा हो पाएगा। और इसमें भी कई साल लग जाएंगे, कम से कम चार पाँच साल लग ही जाएंगे अगर सरकार सुचारू रूप से हर एक साल अगर ढाई तीन हज़ार निकालती है तो भी। लेकिन 20 साल में सबसे कम 1288 और सात छात्र जो हैं वो आशा करके बैठे थे कि जिस तरह कैबिनेट से अप्रूवल दिया जा रहा है और जिस तरह सीटों की बात की जा रही है, कम से कम तीन चार हज़ार daroga की बहाली होगी। लेकिन उनके सपने धरे के धरे रह गए। जब एडीजी हेडक्वार्टर साहब ने कहा कि 1288 के लिए रोस्टर क्लियरेंस हो रहा है और मई में इसे BPSSC को भेज दिया जाएगा। तो आपको बता दें कि जो कई शिक्षक हैं, जानकार हैं, उनका कहना है कि जुलाई से पहले daroga की बहाली नहीं आएगी और सिपाही बहाली के नोटिफिकेशन के बाद ही daroga बहाली को लेकर अधियाचना भेजी जाएगी या फिर उस पर कार्रवाई शुरू होगी। ऐसी खबरें निकल के आ रही हैं। वास्तविकता क्या है ये तो अब सरकार के लोग ही जानते होंगे, लेकिन सबसे बड़ा प्रश्न है कि एक सवा महीना हो गया बी सरकार के द्वारा केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती को इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे सिपाहियों की भर्ती का अधियाचना भेजे हुए, आखिर इस पर कार्रवाई क्यों नहीं आगे बढ़ी? आखिर आयोग के द्वारा ये क्यों नहीं बताया जा रहा कि आखिर विज्ञापन देने में देरी क्यों हो रहा है?
भाषा की जो बुक चाहिए थी शिक्षक की, BPSC शिक्षक की, वो भी 30 मई 2023 के अकॉर्डिंग इसको बनाई गई है। हर सेट में 25 क्वेश्चन अंग्रेजी भाषा और 75 क्वेश्चन हिंदी भाषा के हैं। जरूर इस दोनों बुक को आप बाय करें, दोनों बुक आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी।
विज्ञापन आखिर कब तक दिया जाएगा? कोई अगर समस्या है तो वही बताया जाए कि टेंटेटिव जून में, जुलाई में विज्ञापन दे दिया जाएगा। छात्र 27 अप्रैल के बाद से ज़्यादा आसान्वित हो गए और ये उनके मन में बैठ गया और हमें भी ये आशा था कि जब अधियाचना चला गया है तो हफ्ता 10 दिन 15 दिन में नोटिफिकेशन भी जारी हो जाएगा।
लेकिन अभी तक नोटिफिकेशन के नाम पर कुछ भी नहीं है और ना ही इस पर कोई कुछ बोलने को तैयार है। छात्र हमेशा कहते हैं कि आप जाकर आयोग में पता करें। आपको बता दें कि आयोग में कोई भी बात करने को तैयार नहीं होता है, कोई भी कैमरे के सामने आकर जानकारी देने को तैयार नहीं होता है। और यही कारण है कि हमें अपने ऑफिस से ही खबर करना पड़ता है और ये प्रश्न पूछना पड़ता है कि आखिर देरी क्यों हो रही है। लाखों लाख छात्र इंतजार कर रहे हैं। दिसंबर से उनका इंतजार जो है वो काउंटडाउन शुरू हो गया, क्योंकि कैबिनेट अप्रूवल हो गया तो सभी को ये हो गया कि अब तुरंत बहाली आएगी, नए साल में आएगी, होली तक आएगी, करते करते जून आ गया, लेकिन अभी तक एक भी बहाली बिहार पुलिस daroga के क्षेत्र में नहीं आई है। तो गुजारिश है सरकार से और जितने भी भर्ती आयोग हैं, अगर आपके पास अधियाचना पहुंच गया है तो जल्द से जल्द इस पर कार्रवाई की जाए और नोटिफिकेशन जारी किया जाए ताकि छात्र जो हैं वो इंगेज हो सकें अपनी तैयारियों में और अपना हंड्रेड परसेंट दे सकें। तो गुजारिश है आयोग से, सरकार से कि आपने कैबिनेट से अप्रूवल दे दिया है तो जल्द से जल्द daroga और सिपाही की बहाली आप निकालें। छात्रों को ज़रूरत है नौकरी की और ये बहुत बेचैनी के साथ इंतजार कर रहे हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करें, हमारे चैनल The Bihar Top को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।